गुरुदेव और माँ गायत्री के चरणों में कोटि कोटि नमन। अनजाने में हुए karmo का हमको क्या फल प्राप्त होता है? अनजाने में हमसे जो पाप बन पड़ते हैं, क्या उनका फल भी हमको प्राप्त होता है? इस विषय में एक कहानी है जो कि अखंड ज्योति के अंक में एक लेख लिखा हुआ है, प्रेरणादायक प्रसंग के रूप में। वो कहानी आज मैं आपको बताती हूँ और उसके माध्यम से आपको समझ आ जाएगा कि हमारे जो अनजाने में कर्म होते हैं उनका क्या कारण होता है और उनका क्या फल हमको प्राप्त होता है। काशी के एक ब्राह्मण के सामने से एक गाय भागती हुई किसी गली में घुस गई। तभी वहां एक आदमी आया। उसने गाय के बारे में पूछा। पंडित जी माला फेर रहे थे, इसलिए कुछ बोल नहीं पा रहे थे। बस हाथ से उस गली का इशारा कर दिया जिधर गाय गई थी। पंडित जी इस बात से अनजान थे कि वह आदमी कसाई है और गौ माता उसके चंगुल से जान बचाकर भागी थी। कसाई ने पकड़कर गौवध कर दिया। अनजाने में हुए इस घोर पाप के कारण पंडित जी अगले जन्म में कसाई के घर जन्मे, नाम पड़ा सदना। पर पूर्व जन्म के पुण्य karmo के कारण कसाई होकर भी वह उदार और सदाचारी थे। कसाई परिवार में जन्मे होने के कारण आजीविका के लिए और कोई उपाय ना होने के कारण दूसरों के यहाँ से मांस लाकर बेचा करते थे। स्वयं अपने हाथ से पशुवध नहीं किया करते थे। सदना की भगवान का भजन करने में बड़ी निष्ठा थी। एक दिन सदना को नदी के किनारे एक पत्थर पड़ा मिला। पत्थर अच्छा लगा, इसलिए वह उसे मांस तोलने के लिए अपने साथ ले आए। वह इस बात से अनजान थे कि यह वही पत्थर है जिन्हें पिछले जन्म में वो शालिग्राम की तरह पूजते थे। सदना कसाई पूर्वजन्म के शालिग्राम को इस जन्म में मांस तोलने के लिए बटखरे के रूप में प्रयोग करने लगे। आदत के अनुसार सदना ठाकुर जी के भजन गाते रहते थे। ठाकुर जी भक्त की स्तुति का पलड़े में झूलते हुए आनंद लेते रहते थे। बटखरे का कमाल ऐसा था कि चाहे आधे किलो तोलना हो, एक किलो या दो किलो, सारा वजन उससे पक्का हो जाता था। एक दिन सदना की दुकान के सामने से एक ब्राह्मण निकले। उनकी नज़र बाट पर पड़ी तो सदना के पास आए और शालिग्राम को अव-, अपवित्र करने के लिए फटकारा। उन्होंने कहा, मूर्ख, जिसे पत्थर समझकर मांस तोल रहे हो वे शालिग्राम भगवान हैं। भगवान ने सदना से शालिग्राम भगवान को ले लिया ब्राह्मण ने और घर ले आए।
गंगा जल से नहलाया, धूप दीप चंदन से पूजा की। ब्राह्मण को अहंकार हो गया, जिस शालिग्राम से पतितों का उद्धार होता है, आज एक शालिग्राम का वह उद्धार कर रहा है। रात को उसके सपने में ठाकुर जी आए और बोले, तुम मुझे जहाँ से लेकर आए थे वहीं छोड़ाओ। मेरा भक्त सदना कसाई की भक्ति में जो बात है वह तुम्हारे आडंबर में नहीं है। ब्राह्मण बोला, प्रभु, सदना कसाई का पाप का कर्म करता है, आपका प्रयोग मांस तोलने में करता है। मांस की दुकान जैसा अपवित्र स्थान आपके योग्य नहीं है। भगवान बोले, भक्ति में भरकर सदना मुझे तराजू में रखकर तोलता था। मुझे ऐसा लगता था कि वह मुझे झूला झुला रहा हो। मांस की दुकान में आने वाला वालों को भी मेरे नाम का वह स्मरण कराता था, मेरा भजन कराता है। जो आनंद मुझे वहाँ मिलता है वह यहाँ नहीं, तो मुझे वहीं छोड़कर आओ। ब्राह्मण शालिग्राम भगवान को वापस सदना कसाई को दे आते हैं। ब्राह्मण बोला, भगवान को तुम्हारी संगति ही ज़्यादा सुहाई है, यह तो तुम्हारे पास ही रहना चाहते हैं। ये शालिग्राम भगवान का स्वरूप है, हो सके तो इन्हें पूजना, बटखरा मत बनाना। सदना ने ये सुना, अनजाने में हुए अपराध को याद करके दुखी हो गया। सदना ने प्रायश्चित का निश्चय किया और भगवान जगन्नाथ के दर्शन के लिए निकल पड़ा। वह भी भगवान के दर्शन को जाते एक समूह में शामिल हो गया, लेकिन लोगों को पूछने पर उसने बता दिया कि वह कसाई का काम करता है। लोग उससे दूर रहने लगे, उसका छुआ खाते पीते भी नहीं थे। दुखी सदना ने उनका साथ छोड़ दिया और शालिग्राम के साथ भजन करता अकेले चलने लगा। सदना को प्यास लगी। रास्ते में एक गांव में कुआं दिखा तो वहां पानी पीने ठहर गया। वहां एक सुंदर स्त्री पानी भर रही थी। वह सदना के सुंदर मजबूत शरीर पर रीझ गई। उसने सदना से कहा कि शाम हो गई है, इसलिए आज रात वह उसके घर में ही विश्राम कर ले। सदना को उसकी कुटिलता समझ में ना आई, वह उसके अतिथि बन गए। रात में वह स्त्री अपने पति के सो जाने पर सदना के पास पहुंच गई और उनसे अपने प्रेम की बात कही। स्त्री की बात सुनकर सदना चौंक गए और उसे पतिव्रता रहने को कहा। स्त्री को लगा कि शायद पति होने के कारण सदना रुचि नहीं ले रहे हैं। वह चली गई और वह सोते हुए पति का गला काट कर ले आई। सदना भयभीत हो गए। स्त्री समझ गई कि बात बिगड़ जाएगी, इसलिए उसने रोना चिल्लाना शुरू कर दिया। पड़ोसियों से कह दिया कि इस यात्री को घर में जगह दी, चोरी की नीयत से इसने मेरे पति का गला काट दिया। सदना को पकड़कर न्यायाधीश के सामने पेश किया गया।
न्यायाधीश ने सदना को देखा तो ताड़ गए कि वह हत्यारा नहीं हो सकता। उन्होंने बार बार सदना से सारी बात पूछी। सदना को लगता था कि यदि वह प्यास से व्याकुल गाँव में ना पहुँचते तो हत्या ना होती, वह स्वयं को ही इसके लिए दोषी मानते थे। अतः वे मौन ही रहे। न्यायाधीश ने राजा को बताया कि एक आदमी अपराधी है, नहीं, पर वह चुप रहकर एक तरह से अपराध की मौन स्वीकृति दे रहा है, वह अपराधी नहीं है। इसे क्या दंड दिया जाना चाहिए? राजा ने कहा, यदि वह प्रतिवाद नहीं करता तो दंड अनिवार्य है, अन्यथा प्रजा में गलत संदेश जाएगा कि अपराधी को दंड नहीं मिला। इसे मृत्युदंड मत दो, हाथ काटने का हुक्म दो। सदना का दायां हाथ काट लिया गया। सदना ने अपने पूर्व जन्म के कर्म मानकर चुपचाप दंड सहा और जगन्नाथपुरी धाम की यात्रा शुरू कर दी। धाम के निकट पहुँचे तो भगवान ने अपने सेवक राजा को प्रिय भक्त सदना कसाई के सम्मान से अगवानी का आदेश दिया। प्रभु आज्ञा से राजा गाजे बाजे लेकर अगवानी को आया। सदना ने ये सम्मान स्वीकार नहीं किया तो स्वयं ठाकुर जी ने दर्शन दिए। उन्हें सारी बात सुनाई। तुम पूर्व जन्म में ब्राह्मण थे। तुम, तुमने संकेत से एक कसाई को गाय का पता बताया था। तुम्हारे कारण जिस गाय की जान गई थी वह स्त्री बनी, जिसके झूठे आरोपों से तुम्हारा हाथ काटा गया। उस स्त्री का पति पूर्व जन्म का कसाई बना था, जिसका वध करके गाय ने बदला लिया। भगवान बोले, सभी के शुभ और अशुभ कर्मों का फल मैं देता हूँ। अब तुम निष्पाप हो गए हो। घृणित आजीविका के बावजूद भी तुमने धर्म का साथ नहीं छोड़ा, इसलिए तुम्हारे प्रेम को मैंने स्वीकार किया। मैं तुम्हारे साथ मांस तोलने वाले तराजू में भी प्रसन्न रहा। भगवान के दर्शन से सदना जी को मोक्ष प्राप्त हुआ। भक्त सदना जी की कथा हमें बताती है कि भक्ति में आडंबर नहीं, भावना मायने रखती है। भगवान के नाम का गुणगान करना सबसे पुण्यकारी होता है। तो इस तरह से जब तक हम निष्पाप नहीं होते हैं, तब तक भगवान भी हमको स्वीकार नहीं करते हैं और जब हम निष्पाप हो जाते हैं तो हमको भगवान स्वीकार कर लेते हैं। भगवान हमारी भावनाओं को ज़्यादा देखते हैं। इसी तरह हमारी भावना पर एक और कहानी आधारित है। भले ही हम कर्म कितने अच्छे क्यों ना करें, कितने पुण्य क्यों ना करें, लेकिन यदि हमारी भावना सही नहीं है तो हमको उस कर्म का फल नहीं मिलेगा। भगवान तो भाव के भूखे होते हैं, ये बात तो आपने सुनी होगी।
एक बार यमराज के सामने दो महिलाएँ उपस्थित की गईं। एक थी पतिव्रता और दूसरी थी वैश्या। यमराज ने चित्रगुप्त को बुलाकर उनके पाप पुण्य मालूम किए और पतिव्रता को नीचे वाला स्वर्ग तथा वैश्या को ऊपर वाला स्वर्ग प्रदान किया। इस पर प्रति पतिव्रता जो स्त्री थी वह बहुत क्रुद्ध हो गई। उसने कहा, मैंने अष्टावक्र जैसे क्रूप और सब प्रकार से दीनहीन पति की जीवन भर कष्टपूर्वक सेवा करके पतिव्रत धर्म निभाया है। तब भी मुझे नीचे का स्वर्ग और इस विलासनी कुल्टा को ऊपर का स्वर्ग, यह तो सरासर अपमान है। यमराज ने पतिव्रता को सांत्वना देते हुए कहा, बेटी, हमारे यहाँ केवल क्रिया ही नहीं, भावनाएँ भी देखी जाती हैं। तुम दोनों का घर आमने सामने था। जब इस वैश्या के यहाँ छैल छबीले लोग आते थे, तब खिड़की से झाँक झाँक कर तुम्हारी आँखें उन्हें देखने और मन उन पर ललचाने के लिए फिरा करता था। पर यह वैश्य जब तुम्हें पति सेवा करती देखती थी तो तुम्हें साक्षात देवी मानते हुए तुम्हारे जैसे धन्य जीवन प्राप्त करने की परमेश्वर से सदा प्रार्थना किया करती थी। तुम दोनों के शरीरों ने जो किया, उसकी अपेक्षा तुम्हारे मन में जो भावनाएँ रहीं, उसकी भी उपेक्षा नहीं की जा सकती है। धर्म में भावना की ही प्रधानता होती है। बाहर से दिखने वाले धर्म भीतर से अधर्म भी हो सकता है और बाहर से दिखने वाला अधर्म का वस्तुतः धर्म होना भी संभव है। संसार कुछ भी समझे, भगवान मनुष्य की भावनाओं को परख करके ही उसके भले बुरे होने का निर्णय करते हैं। तो भावनाएँ भी मायने रखती हैं धर्म में। तो अगर आपको ये जानकारी पसंद आई तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। धन्यवाद।